बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। Welcome to my channel. आज हम बनाएंगे beef khorma, instant beef khorma. Bachelors और बिगनर्स के लिए परफेक्ट रेसिपी है, इंस्टेंट बन जाती है। यहाँ पर मैंने एक प्रेशर कुकर ले लिया है, उसमें 50 एम एल ऑयल शामिल किया है और एक बटर का क्यूब शामिल किया है। जब बटर मेल्ट होने लगे तो हम इसमें चार से पाँच अदद हरी मिर्च और एक बड़े साइज़ का टमाटर कट कर कर ऐड कर देंगे। टमाटर और हरी मिर्च को थोड़ा सा फ्राई करेंगे, हाफ़ फ्राई करेंगे। हाफ़ फ्राई होने के बाद टमाटर और हरी मिर्च को ऑयल में से निकाल लेते हैं। यहाँ पर मैंने हाफ़ के जी बोनलेस Beef ले लिया है, इसको हम ऑयल में शामिल कर देंगे। ऑयल में बटर भी मिक्स है। हाई फ्लेम पर गोश्त को थोड़ा सा भुनेंगे। हाफ़ टी स्पून सॉल्ट ऐड करेंगे। हाई फ्लेम पर गोश्त को भूनने के बाद फ्लेम लो कर देंगे ताकि गोश्त अपना वाटर रिलीज़ करे। यहाँ आप देख सकते हैं Beef ने अपना वाटर रिलीज़ कर दिया है। क्वार्टर टी स्पून हल्दी पाउडर शामिल करेंगे। वन टीस्पून रेड चिली पाउडर लेंगे। One teaspoon ginger garlic paste लेंगे। हाफ़ टी स्पून मटन मसाला लेंगे। इन मसालों के साथ मटन को अच्छे से भूनेंगे। यहाँ पर मैंने गोश्त में पानी शामिल नहीं किया है, ये गोश्त का ही पानी है जो गोश्त ने रिलीज़ किया है। अभी ऑयल ऊपर आ रहा है। इस वक्त इसमें हम दो बड़े साइज़ की अनियन कट कर कर शामिल कर देंगे। प्याज को गोश्त के साथ थोड़ा सा भून देते हैं। एक मीडियम साइज़ का टमाटर कट कर कर गोश्त में शामिल कर देंगे और गोश्त को प्रेशर दे देंगे तीन से चार विजिल आने तक। तीन से चार विजिल हो चुके हैं। गोश्त अच्छे से सॉफ्ट हो चुका है। गोश्त को अच्छे से मिक्स कर लेते हैं ताकि अनियन और टमाटर की अच्छी सी ग्रेवी बन जाए। यहाँ पर मैंने मसाला तैयार किया है। इसमें मैंने हाफ़ कप मूंगफली शामिल की है और 50 ग्राम खोपरा शामिल किया है। उसका फाइन सा पेस्ट तैयार कर लिया है और हाफ़ कप दही ऐड किया है। ये ख़ोरमे का मसाला बनकर रेडी हो गया था। इसको मैंने गोश्त में शामिल कर लिया है और मसाले के साथ गोश्त को अच्छे से भूनेंगे ताकि मसाले की कच्ची स्मेल चली जाए। हाफ़ टी स्पून साल्ट और ऐड किया है। मटन में भी हाफ़ टी स्पून साल्ट ऐड किया था। मसाले को दो से तीन मिनट भूनने के बाद हम इसमें एक गिलास पानी शामिल कर लेंगे।
क्वार्टर टीस्पून गरम मसाला पाउडर शामिल करेंगे और एक विसिल आने तक प्रेशर कुकर को बंद कर देंगे ताकि ऑयल ऊपर आ जाए। यह आप देख सकते हैं मसाले के ऊपर ऑयल अच्छे से आ चुका है। एक ही विजिल आने तक मीडियम फ्लेम पर रखेंगे, वरना मसाला नीचे से चिपक जाएगा। ग्रेवी थोड़ी सी गाढ़ी है, थिक है, इसमें थोड़ा सा वाटर शामिल कर कर इसको थोड़ा सा लूज़ कर लेंगे। अगर आपको थिक ग्रेवी पसंद हो तो ऐसे ही थिक रखें। खोरमे को कुछ देर लो फ्लेम पर रखेंगे। लो फ्लेम पर रखकर कवर कर कर दम दे देंगे, जिसकी वजह से सारा ऑयल ऊपर आ जाएगा। आप देख सकते हैं मसाला अच्छे से फूट चुका है। थोड़ा सा धनिया पत्ता शामिल कर देंगे और फ्लेम ऑफ कर देंगे। ये हमारा beef khorma बनकर रेडी है, इंस्टेंट beef khorma. जो हमने हरी मिर्च और टमाटर फ्राई किए थे उसको खोरमे के ऊपर से गार्निश कर देंगे। खोरमे में हरी मिर्च का तला हुआ फ्लेवर बहुत ही अच्छा आता है। इंस्टेंट Beef khorma की रेसिपी पसंद आने पर वीडियो को लाइक, शेयर, सब्सक्राइब कर दें, बेल आइकन को प्रेस करें। Thanks for watching my video. जज़ाकल्लाहु खैर।